जॉइन फोरम आई-एस एकडमी ट्रस्टेट बाए हंड्रेट्स ओफ टॉपर्स इंक्लूदिंग आई-एस रैंक वन शुती शर्मा हेलो एवर्यवन, विल्कम बैक टॉळूम आई-एस यूटुब चैनल आज 28 मार्च है और 28 मार्च को मैंने दो आटिकल्स लिये हैं देहिन्दू से इसकास करने के लिए और एक आटिकल लिया है एंडियन एक्सपैस से डिसकास करने के लिए देहिन्दू से जो पहला अर्टि के बारे में जो भी disqualification के बाद क्या-क्या issues हो रहे हैं कुछ gray areas हैं law में जिस तरह Supreme Court ने पर judgments दिये हैं तो कुछ gray areas से उसके बार में discuss करेंगे और यह भी देखें कि Section 8 को क्या amend करके कुछ उसमें प्रावधान किया सकता है कि जो gray areas उनको remove किया सके ठीक है Supreme Court में भी एक petition उसके बार में हम देखेंगे जो दूसरा art के लहाज का वो है oceans को लेके है oceans काफी critical होते है economic और strategic importance के मामले में तो हम यह देखेंगे कि कैसे G20 की presidency जो इंडिया के पास है कैसे इंडिया इस opportunity को exploit कर सकता है कि oceans को लेकि oceans के लेकि common vision तयारो countries के बीच में एक तरह की mutual understanding develop हो कि oceans का sustainable use और sustainable exploitation of resources किया जा सके ठीक है जो तिसरा art के लहाज का यह इंडिया एक्सप्रेस से है और यह है अफस्वा के बारे में Armed Forces Special Protection Act 1958 इसके बारे में यह देखेंगे कि अभी government ने नागा लेंड मनीपूर आसाम के कुछ एरिया से आफस्वा को हटाया है तो हम इसके बारे में डेटेल से देखेंगे कि आफस्वा आया क्यों था हटाया क्यों जा रहा है क्या इसके प्रोविजन्स थे क्या committees ने recommendation दिया है और जो अभी content है यह handy format में है इसका आप डाउलोड कर सकते हैं टेली टेल्लाम चैनल का लिंक दिया गया है इस सजा सुनाने के बाब देखें RPA का the representation of the people at 1951 का एक section है section 8 subsection 3 तो RPA का जो section 8 subsection 3 है वो यह कहता कि अगर किसी को भी 2 साल या 2 साल से ज़्यादा सजा मिलेगा तो ततकार प्रभाव से उसकी सदस्ता है वो खतम हो जाएगी अब सदस्ता खतम होने के बाद या डिस्क्वालिफाई होने के बाद एक debate हो गया है कि क्या जो members है assembly के या फिर parliament के क्या उनका disqualification immediate होना चाहिए सुप्रिम कोट ने ऐसा जरूर कहा है तो debate अभी है कि क्या immediate होना चाहिए क्यों क्योंकि कुछ gray areas है law में अभी जो मामला वह यह है कि क्या जो किसी मेंबर को अगर दो साल से ज्यादा सजा मिलता है क्या उसको immediately disqualify किया जाना चाहिए या उसको कुछ time period मिलना चाहिए अपने अपने जो उसका conviction है या पर sentence है उसके against appeal करने के लिए और उसके stay लेने के लिए उसके कुछ reasons हैं मैं आप पहले वह यह बता दूँ कि यहां पर हम लोग बाग कर रहे हैं RPA का RPA का section 8 sub section 3 और sub section 4 section 3 क्या कहता है कि दो साल के साजा होने पे जो member है वो disqualify हो जाएगा तो जो member है वो जितना 10 year जो time period है sentence का उतने दिन के लिए plus 6 साल और के लिए यानि कि अगर राहूल गांधी को सजा होती है वो कोई stay नहीं मिलता है तो 2 साल plus 6 साल टोटल 8 साल के लिए disqualify हो सकते हैं लेकिन जो RPA का section 8 का sub section 4 है 4 effect था वो यह कहता था कि जो भी कोई भी अगर sitting MPI मिल ले है उसको 3 महिने का time मिलेगा यानि कि उसका जो disqualification का effect है वो 3 महिने बाद होगा इस 3 महिने में उनको एक opportunity थी कि उसके against अपने appeal ले सकते थे कोई भी appellate court में जाके वहांके यह उनका जो conviction है उनका जो sentence के against इसे ले सकते थे तो पहले क्या था कि सिफ appeal कर देने पर ही जो disqualification है वो differ हो जाता था तो 3 मैंने के अगर अगर appeal मिल गया तो disqualification हो differ हो जाएगा जब तक court उसको decide न करे तब तक लेकिन supreme court ने supreme court ने लिली thomas case में यह case वह था 2013 में लिली thomas case में supreme court नहीं कहा कि जो जो subsection 4 है यह it is ultra wires ultra wires ultra wires the constitution means कि this is unconstitutional यह असमय धानिक है क्यों कि देखें जब disqualification की बात हो रही है तो किसी को भी अगर सजा हो रहा है सजा किसी को conviction ordinary citizen को मिल सकता है MPI मिलने को भी हो सकता है तो इसमें कुछ फरक था क्योंकि अगर कोई भी कि अगर ordinary citizen को ordinary citizen को अगर सजा मिलता है उसका जो disqualification हो immediate होता था लेकिन जो MPI मिलने को अगर सजा मिलता है तो उसको तीन महीने का यह जो section 4 है यह तीन महीने का time देता था कि उसका जो disqualification है वो force में आएगा after three months time appeal करने का Supreme Court ने कहा कि Parliament के पास यह authority नहीं है यह competence नहीं है कि separate provisions बनाए जाए ordinary citizen के लिए और sitting MPI MLA के लिए पहली बाप दूसरी बास Supreme Court ने कहा कि Parliament सर्फ यह कह सकता है कि जो Supreme Court ने जो section section 4 था उसको unconstitutional करार दिया अब क्या होगा कि अगर सब section 4 अगर तीन महीने का time देता था अभी तीन महीने का time नहीं रहा इसका मतलब यह है जो disqualification होगा हो immediate होगा अब देखिए इसमें क्या है इस case में इसकी वाइस कुछ gray areas है gray areas हम आप discuss करें कि अभी हम आगे देखेंगे JJLLT का case और मुहमत फैजल का case मुहमत फैजल का case अभी recent कैसी क्या है तब आपको समझ में आगा मैं क्या ना क्या चाहरा हूं यहां पर लेकिन लेली थोमस केस में government का यह response था government ने जो oppose किया जो लेली थोमस ने petition file किया तसे section 4 को struck down करने के लिए उसके against government का incident था government ने कुछ practical considerations point out किये और कुछ legal issues point out किये practical consideration क्या था कि ऐसा हो सकता है ऐसा हो सकता है कि जो government है government के पास एक wafer thin majority है ठीक है wafer thin majority means कि अगर 273 members चाहिए majority लाने के लिए parliament में तो हो सकता है कि government के पास 273 ही हूं यकि 274 हूं अगर एक दूर लोग ऐसा ही disqualify होगे तो सरकार गिए सकती है तो एक तरह का political instability आ सकता है political instability तो democratic considerations को ध्यान में रखते हैं कि government ने कहा कि to prevent regime change जरूरी ये है कि तीन मेने का समय मिले और जो members है उनको अगर disqualify किया कि sentence मिला है तो उनको अपील कर पाएं फिर है कि क्या होगा अगर let's say कि disqualify हो गया immediate disqualification हो गया अब disqualification के बाद क्या होगा कि जो election जो लोगसवा है लोगसवा secretary notify करेगा कि ये seat खाली हो चुकी है उसके बाद क्या होगा कि by elections होंगे election commission की responsibility है कि 6 मेने के अंदर वहाँ पे elections हो बाई elections होए यहाँ पे कोई और person कोई और person यहां से जीत किया आया fine अब क्या होगा कि जो जो member disqualify हुआ है जो MP for example अगर कोई MP है अगर वो disqualify हुआ है उसने appeal किया है अगर कोई appellate court उसको उसको उसक्या conviction है जो sentence है उसको reverse कर देता है उसको exonerate कर देता है तब क्या होगा देखें जो MP है appellate court यह कह दिया कि आप गलत नहीं है लेकिन अब elections हो चुके हैं elections के result को reverse नहीं किया सकता है तो अगर MP को को MP मिलने है अगर appellate court ने यह कहा कि आपका conviction और sentence रॉंग था उनको अगर exonerate कर दिया गया तो जो disqualification है वो reverse हो जाएगा लेकिन दुबारा उनको उस seat पे उस membership पे रिंस्टेट नहीं किया सकता मिसके दुबारा उनको MP नहीं बनाया सकता क्यों क्यों क्योंकि आप सीट पर बाइलेक्शन हो चुका है और वहां पे दूसरा को इलेक्ट हो चुका है तो यह इशू था गौवर्मेंट ने यह भी कहा गौवर्मेंट ने लिगल ग्राउंड क्या दिया कि जो disqualification को difference नहीं है ordinary citizen और sitting MP MLS के बीच में simply जो आर्पीए है subsection 4 simply defer करता है for three months three months के लिए जो disqualification उसको टाल देता है disqualification होगा लेकित तीन मेने के लिए नहीं होगा लेकिन despite all grounds Supreme Court ने Supreme Court ने यह कहा कि नहीं ऐसा नहीं होगा क्यों क्योंकि ordinary citizen versus अगर कोई legislature है तो इसकी बीच में difference नहीं हो सकता ठीक है article 14 का हवाला देते हुए equality का हवाला देते हुए Supreme Court ने इस provision को unconstitutional करार दिया अब देखें क्या हुआ Supreme Court ने कुछ clarification दिये एक केस हुआ फिर लोग प्रहरी केस लोग प्रहरी केस हुआ इसमें Supreme Court ने कहा कि जो disqualified MPs या legislatures है उनके पास यह option है तो लग कि remedy क्या है इसका remedy यह है कि वो जाए appellate court में अगर वहां के session court ने दिया है तो हम district court में जाए या फिर high court में जाए तो appellate court में जाए और वहां से कि अपने sentence पे और conviction पे दोनों पिस्टे लेके हैं पहले क्या था कि पहले appeal हो गया पहले appeal हो गया जो disqualification defer हो जाता था टल जाता था जब तक इस पे जो appellate court तो decision ना ले लेकिन Supreme Court ने कहा देखें किसी को भी अगर सजा सुना जाती है तो दो पार्ट होता है पहला conviction है तो सुप्रेम कोट ने कहा कि सेंटेंस को सस्पेंट करना पड़ेगा और conviction दोनों को सस्पेंट करना पड़ेगा अगर को रिवर्स करना है तो लेकिन Supreme Court ने कहा कि जो conviction पर इसके मिलेगा वह rare cases में मिलेगा सभी cases में नहीं मिलेगा वो कुछ legal grounds थे उसके कहने मतलब यहां पर यह है कि Supreme Court ने लोग प्रहरी केस में यह कहा कि अगर आपको conviction और sentence दोनों पर इसके मिल जाता है आपका जो दिस्कालिफिकेशन है वो रिवर्स हो जाएगा इट मिन्स कि आपको दुबारा से रिंस्टेट किया सकता है अजे लेक्स लेचर ऐसा का Supreme Court ने लोग प्रहरी केस में अब देखे क्या हुआ अब क्या होगा कि अगर sentence पर इस्टे मिला करन्युक्षन पर इस्टे नहीं मिला तो क्या होगा तो डिस्कालिफिकेशन जो है डिफर नहीं होगा वो डिस्कालिफाई रहेगा परसंट आपको मैं गरेगर इजामपल दूँ एग्जामपल दे जे जैलेलिता का जे जैलेलिता को सिवा सिटिंग चीफ मिनिस्टर 2014 में शौप कर्वक्षन की केस में सजा मिला इन्होंने इसके अपील किया ठीक है अपेलेट होट में पेल्स पे इनको इस्टे नहीं मिला इनका जो आपकील कॉने सिक्विक्षेइल मिन सेंटेंस मिले से का में अधने 22 अब ये क्या होगी, ये disqualify होगे, disqualify होगे, ठीक है, disqualification के बाद वहाँ पे by elections हुए, by elections वहाँ पे हो गए, अब इसके बाद क्या हुगा, कि by elections तो हो गए, लेकिन इन्हों थो प्र अपना जो फिर इन्हों ने दुबारा करनाट का high court में, करनाट का high court में appeal किया, करनाट का हाई कॉर्ट में ने इनको कॉन्विक्शन और सेंटेंस दोनों पे स्टे दे दिया अब दुबारा क्वालिफाई यह चुना लडने के लिए तो तब तक बीच में कोई चीफ मिस्टर वहाँ पे था दुबारा इनोंने एक सीट खाली करवाया बाइलेक्शन का चुना हुआ वहाँ पे और यह जीत किया है यह दुबारा चीफ मिस्टर बनी कहने का मतलब यह है कि कन्विक्शन और सेंटेंस दोनों पे स्टे मिलेगा तब ही जाके जो परसन है वो दुबारा से क्वालिफाई हो पाएगा चुना हुआ लड़ने के लिए जेज एलेलता को वहां के जो लोकल कोट ने जब फर्दर वहां के जो अपलेट कोट था वहां पर इनों अपील किया तो कन्विक्शन पे इस्टे नहीं मिला इस वज़ए से वो डिसक्वालिफाई रही जब करनाड का हाई कोट ने कहा तब स्टेज दिया तब जाके वो क्वालिफाई हो चुना लड़ने के लिए अब देखें यह बात ही जेज लेलता की मुहमत फैजल यह लक्षुदीप से अभी सिटिंग एंपी हैं इनको एक केस में जैनवरी में जैनवरी में इनको दस साल का सजा मिला ठीक है किसी क्रिमलों के इसमें इनको 10 साल का सजा मिला इन्होंने क्या किया अच्छा इस सजा के बाद इनको लोगसभा ने तत्काल प्रभाव से डिस्क्वालिफाई कर दिया लोगसभा की सेक्रेटरेट ने नोटिफिकेशन इसू किया और इनको यह कहा कि सीट अब खाली हो चुकी है अगर सीट में लिफिकन हो चुकी है दोगा क्या कि इलेक्षान कमिनिशनने तट्सने का देट अनॉंस कर सक दिया नहीं थिक् sich सुप्रीम कोट में गया लेकिन अभी तक अभी तक लोग सभाने नहीं किया है क्योंकि अग़र देखें अगर उनको मिला है स्टेक कन्विक्शन और सेंटेस दोनों पे इट मींस कि वो दुबारा क्वालिफाई हो गए है लेकिन अभी तक लोगसभा ने इनको रिंस्टेट नहीं किया है और अगीन यह मामला सुप्रीम कोर्ट में है क्योंकि अगर वो दुबारा क्वालिफाई हो गए है तो उनका दिस्कॉलिफिक्शन वो रिवर्स हो जाना चाहिए तो रिवर्स हो गया है बट लोगसभा ने अभी उनको रिंस्टेट नहीं किया है और इस मामले को लेकि दुबारा सुप्रीम कोर्ट में है अब देखें जहां वे प्रॉल्लम क्या है प्रॉल्लम यह है कि अगर अगर ज दोनों सेम डेट से ओपरेट करता है इफेक्ट में आता है लेकिन फिर बात में इनका डिस्कॉलिफिकेशन है अब देखें इसका इस्टे मिल गया इनको अगर इस्टे मिल गया तो यह जो बीच का समय है अगर चाहिए जो भी यह कुछ पंदर से बीस दिन का ही समय था जैन पुन को यह मिले मिले मिला मिला है इसकता है इसको रिजन से अभी तक लोगसाहां ने इनको रिजिश कर्डन से किया है तो आगे अगर इसको नोट च publishers ऊं counted माम रसे हैंनको अगर और देखें प्रेक्टिकल वे में इस मैटर को डिल किया सकता है जी हां बिल्कुल शॉलूशन है फॉर एक्जामपल जो सेकेटरेट है लोगसभा का वो वेट कर सकता है कुछ दिन तक कि क्या जो पर्सन जो लेक्ष लेचर है वो अपील करता है फर्दर और अपील इस्टे न मिलने पे उस इनका जो सीट वेकेंट हो गया डिस्कॉलफाई हो चुके हैं तो सेकेटरेट जो है वो वेट कर सकता है कि वो अपना स्टे लेकर आए इस्टे न मिलने तो उनको डिस्कॉलफाई किया जाए सीट वेकेंट नोटिफाई कर दिया जाए पहली बात दूसरी बात यह है कि अग करनल आगे सुपरीम कोट में है सुपरीम कोट इस पर कुछ क्लारिफिकेशन दे सकता है एक और इसमें शुव है कि जो आपुमेटिक बात करता है MLS के बारे में इस्टेट लेक्स लेचर के बारे में लेकिन आर्टिकल 103 ये कहता है कि अगर कोई MP डिस्कॉलफाई हुआ है तो जो लोगसाभा में उसका सीट वेकेंट होना है ये ये नुटिफाई करेंगे प्रेजिडेंट ठीक है तो आटोमेटिक डिस्कॉलिफिकेशन की कॉंस्टिटूशन बात नहीं की गए उसी प्रकार से जब 191 के अंडर में कोई MLA डिस्कॉलफाई किया जाएगा तो आर्टिकल 192 में 192 में ये कहा गया है जो गोवर्नर है गोवर्नर फानल नोटिफाई करे किया है इसको रिवर्स किया सकता सब्सक्राइब उसको वेट करना चाहिए जो मेंबर है तोस्को मेंबर करना है अगर उसको stay मिल जाता है तो immediately उसका जो membership उसको restore किया जाए जो automatic disqualification की constitution ने बात नहीं किया गया है तो यह notify करना होता है प्रेजिडेंट को गवर्नर को तो जैसे constitution में कहा गया वैसा ही हो लेकिन अभी क्या हो रहा है कि लेली थोमस केस के बाद जो state assemblies है पारलेमेंट है वो notify करते कि immediate disqualification को लेके अभी देखें आजम खान के case हुआ था यूपी में last year वहां पर वे assembly ने तत्काल प्रवावास अंगे इसकालफाई कर दिया गौवर्नर का कोई रोल नहीं आया उसमें तो यह भी कुछ areas है जो दूसरा topic है आज का हुआ है oceans को लेके जी ट्वेंटी की presidency इंडिया के पास है और सभी countries जो भी जी ट्वेंटी कंट्री से सभी यह प्रयास करें कि उनका जो blue economy है वो develop हो expand हो जरूरी यह है कि यह इंडिया के पास opportunity है कि कैसे जी ट्वेंटी platform को use करके oceans के sustainable development के लिए एक common vision त्यार किया सकता है common code of conduct त्यार किया सकता है तो जिसके जिन country के पास भी oceans है oceans को कहा जाता है door to prosperity क्यों क्योंकि oceans का दो significance है पहला significance है economic दूसरा significance है अब देखें कि कोई भी country है या फिर आप इंडिया की ही बात करें इंडिया में coastal states है hinterland states है जो लेवल अफ economic development है पर capita income में तमिल नेडू का करनाटका का महरास्टरा का वो कहीं जादा है बिहार यूपी से hinterland states है तो जो coastal areas होते हैं उनकी पास opportunity होती इंटराक्ट करने का from the outside world वो प्लेड अच्छे से कर सकते हैं जो ocean resources होते हैं उनको यूज करके अपने हाँ economic development कर सकते हैं पहली बात है economic prosperity दूसरी बात steady significance का जो भी coastal countries हैं उनके पास यह opportunity होती है कि अपना जो power है वो बायोन national boundaries प्रोजेक्ट कर सकती हैं तो UK ने UK का उनके पास बायोन coastal areas हो सकता है तो दो significance है economic और strategic तो G20 की हम बात कि इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो G20 countries है दुनिया भर का जो coastline है उसका 45% coastline इनका है सभी का अगर add कर रहे हम G20 countries का coastline तो almost 45% of the entire world's coastline इनके पास है 21% exclusive economic zones इनके पास है exclusive economic zones क्या होते हैं कि अगर for example अगर यह इंडिया है इंडिया का principal area है यह तो यह coast है और यहां से आप 200 nautical miles 200 nautical miles आगे जाएं तो जो यह region होगा means कि coast से लेके 200 nautical miles तक जो region होता है उसको बोलते है exclusive economic zone में कोई big country अगर के पास है यह zone तो उस region में उस area में जो भी economic resources हैं उनके उपर इनका राइट्स होता है वो उसको flora fauna के case में भी ठीक है जो oceans हैं वो global weather को भी regulate करते हैं कैसे देखें oceans एक तो यह है कि सबसे 70% area को पाई करते हैं अर्थ का तो सबसे ज्यादा जो climatic और weather events से वो oceans पर होते हैं जूसरी बात यह है कि जो oceans होते हैं वो सबसे करते हैं लेकिन उसके वज़ा से वहाँ पर ओशन वार्मिंग भी हो रहा है कहने का मतलब यह है कि oceans का importance biodiversity के context में भी है economic development के context में भी है और global climate change के context में भी है इसी को ध्यान में रखते हुए सभी countries ने अपना-पना agenda त्यार किया है oceans को exploit करने का या फिर oceans को development को लेके इंडिया ने इंडिया ने कई सारे skills पिछले कुछ सालों में लाए हैं सबसे जो important scheme इंडिया का वो है सागर माला सागर माला का objective है port related development है ठीक है port related development एक तरह का urban port city मनाया जाए जो भी connectivity यह दिया जाए वहाँ पर investment time investment export purpose के लिए है उस तरह का objective सागर माला का फिर सीप building financial assistant policy इसका objective है कि domestic ship building इंडिस्ट्री को promote किया जाए domestic ship building इंडिस्ट्री को promote किया जाए ठीक है फिर है प्राइम मिनिस्ट्र मतस संपदा योजना इसका objective है कि एक responsible और sustainable वे में fisheries sector को develop किया जाए fisheries sector को इसमें जो fisher folks है उनके भी welfare की बात होती है फिर है deep ocean missions इसका objective यह है कि यहाँ पर जो deep resources deep sea resources है deep sea resources उनका exploit किया जाए ठीक है और technology का यूज किया जाए कि sustainable वे में जो resources है उनको harness किया सके तो इसमें resources को exploit करने के यह बात होती है और technology development की भी बात होती है यहाँ पर फिर है coastal regulation zone तो जो भी coastal areas ecologically sensitive है वहाँ पर development regulate करने के लिए government ने लाया coastal regulation zone notification फिर है plastic waste management rules comment of India ने 2021 में single plastic को single use plastic को ban कर दिया ban क्यों कर दिया क्योंकि इसका सबसे ज्यादा impact of course land land के लिए तो हुथा आई लेकिन plastic का सबसे ज्यादा आज देट में oceans पर हो रहा है तो बड़ा plastic कामबार तो है ही oceans में सब्से जाद चैलेंज होगा है माइक्रो प्लास्टिक का क्योंकि उसको फिस को फिस को इमर करते तो एक cycle की तरह घुम फिर के plastic इंसान के बॉड़ी में आ जाता है तो government ने oceans related जो economy है उसको development के लिए इंद्जाम किया है जो oceans related लोग stakeholders है उनकी भी care की बात की गई है और कैसे एक जो फ्रेगाइल coastal sustainability तो अलग-अलग areas के लिए अलग sectors के लिए अलग वर्की ग्रूप है लेकिन यह जो group है environment and climate sustainability working group इसका objective है blue economy भी blue economy को sustainable way में develop करना भी इस working group का objective है अब देखे इसमें क्या होगा कि कुछ principles develop किये जाएंगे principle किये जाएंगे कि जो help करेंगे sustainable use and equitable economic development of develop it not equitable economic development through oceans through oceans and its resources ठीक है और साथी साथ जो climate change का challenge है उसको भी tackle करना means कि economic development through use of ocean resources और simultaneously climate change का challenge भी tackle करना ठीक है तो आप देखें कि G20 ने जी ट्वेंटी ने पैनले भी कुछ initiatives लिए हैं और ओशन को sustainable development करने के लिए जी ट्वेंटी के क्या का initiatives है जी ट्वेंटी एक्षन प्लान और मैरेन लिटर उसाका blue ocean mission और फिर coral r&d accelerator platform ठीक है अभी जी ट्वेंटी ने लास्ट येर एक और initiative लिया था ocean 20 ओशन 20 इसका objective था blue economy को develop करना तो oceans का importance सभी ने समझा है जी ट्वेंटी ने भी अपने platform से oceans के sustainable development के लिए कुछ-कुछ initiatives लिये हैं जरूरी यह है जरूरी यह है कि देखें जो भी मेंबर से G20 का सबका अपना ambition है blue economic development को लेके लेकर कुछ hindrances है और जब तक उसको tackle नहीं किया जाए तब तक कोई सभी countries जोए cripple हो जाएंगी अपना blue economy proper तरीके से नहीं कर पाएंगी challenges क्या क्या है challenge extreme weather events ठीक है ocean acidification जो मैंने आपको पताया कि जो co2 का co2 का absorption होता है oceans में उसके वज़े से oceans acidify acidify हो रहे हैं उनका pH value जो है वह vary कर रहा है फिर sea level rise sea level rise क्यों हो रहा है क्योंकि जो glacials है वह retreat हो रहे हैं ठीक है वह उतना water hold नहीं कर पा मेरेंट पॉलूशन पर्टिकुलरली बाई ships एंड प्लास्टिक पॉलूशन फिर ओवर extraction of resources फिर अनप्लांड अर्मनाजेशन तो यह कुछ challenges है जो कि सभी countries के लिए challenges हैं जरूरी यह है कि सभी countries इस platform का इस्तमाल करके common vision त्यार करें oceans के sustainable development को लेके ठीक है तो इंडिया के पास यह opportunity है कि जो momentum रहा है पहले का उसको continue करें और आने वाल समय के लिए एक vision तैयार हो कि सभी countries जो है अपना individual और collective way में contribute करें ठीक है for sustainable development of blue economy तो यह था objective माने discussion का oceans and G20 का आज का जो तिसरा article है वो है Armed Forces Special Powers Act 1958 के बारे में central government ने कुछ एरियास आसाम मनिपूर और का लेंड के कुछ एरियास से जो आफस्पा है वो हटा लिया है इट मेंस कि वहाँ पे जो पूरी अब सेक्यूर्टिक responsibility है वो civil police की होगी अधर्वाइस paramilitary force और military भी वहाँ पर रहती है जहां भी आफस्पा होता है क्यों क्यों कि आफस्पा कहां लाग होता है कि किसी particular area को इसमें देखें इसमें section 3 है section 3 बात करता है disturbed areas की ठीक है तो अगर कहीं कुछ insurgency है terrorism है तो उस area को declare कर दिया जा सकता है disturbed area इसको कौन declare करेगा आज़र president प्रेशिडेंट भी कर सकते हैं या फिर governor भी कर सकते हैं तो central state दोने पास authority होती है disturbed area declare करने का अभी जो इंडिया में disturbed areas है वो पांच states में है जैनके जैनके में है नागा लेंड आसाम मनिपूर और अर्वनाशनल प्रदियस में तो यह जो पांच states है इन में और सातार सालों से government लागतार काफी सारे area से आफस्वाँ हटा रही है इट मेंसिक नागा लेंड एक state भी है तो पूरे नागा लेंड में आफस्वा नहीं है नागाल के कुछी एरियों में आफस्वा रह गया है पहले सारे area मतलब तो कहने मतलब यह है कि अब आफस्वाँ ह होती है insurgency से लिए जो भी security है उसकी responsibility होती है paramilitary forces का और army का depending कहां पर army deployed है कहां paramilitary forces deployed है ठीक है तो पहली बात यह है कि जो forces है paramilitary forces और army उनको withdraw कर ले जाएगा वहां से दूतरी बात यह है कि जो लोग वहां पे जो भी लोग आते जाते हैं उन उनकी काफी एक इस्ट्रिट चेकिंग होती है तो कई जग़े चेक points लगाए गए हैं ठीक है वहां पे proper तरीके चेकिंग होती है तो यह check points है frisking points है उनको लिए जाएगा तो लोगों को आने जाने में भी स्रविजा होगी काफी easy रहेगा तो कहने का मतलब यह है कि आफपा का हटना कुछ area से बहुत significant development है क्योंकि पिछले more than 60 years से काफी areas है जो north east के हैं वो आफपा के under में रह रहे हैं क्यों क्योंकि देखें वहां पी insurgency हैं और insurgency की वज़े से जो local police से security situation के handle नहीं कर पाती इसी लिए बाकी सारी forces को बुढ़ा जाता है वहां पर और इससे क्या होता है कि हमेशा एक दर का महौल पैजा रहता है क्यों क्योंकि जो आफ़ता power देता है forces को बहुत ही sweeping power होता है ठीक है बहुत ही sweeping power होता है कि जो की normal civilian पुलिस के पास नहीं रहता है जो एक्टिविस्ट के कहना यह कि यह एक draconian act है ठीक है draconian act है कि इसकी वज़ाएसे लोगों में alienation सबसे ज़्यादा हो रहा है उसको बढ़े क्यों हो रहा है alienation आगी चलके तो कहने के मतलब यह है कि आपसपा कोटा लिया गया है इसके रिजन क्या है रिजन से improved security situation तो security situation इंप्रूव कैसे हो रही है काफी सारे जो insurgents से उनके साथ negotiation चल रहे है reconciliation हो रहा है तो अपने जो आम से वो lay down कर देते हैं अपने अथियार डाल देते हैं या फिर politics का हिस्सा हो जाते है एक political mainstream के participate करते हैं वो या फिर negotiate करके वो एक peaceful way में अब रहना चाहते हैं कहाने का मतलब यह है कि security situation इंप्रूव हो रहा है तो North East में क्या था कि अब क्या था कि insurgency करने के लिए क्या चाहिए पैसा चाहिए money ठीक है money चाहिए arms चाहिए क्योंकि हथियार को खरिदना है अपने cadres को sustain करना है तो पैसा चाहिए उनके लिए अब वो क्या करते थे कि extortion करते थे extortion भी होता था और drug trafficking भी होता था तो arms का smuggling extortion drug trafficking यह पूरा एक prevalence है North East में लेकिन अब देखें कि जैसे security situation इंप्रूव हुआ है तो extortion कम हो गया है ठीक है पहली बात एक्स्ट्रॉथर किसे होता था जो भी वहाँ पर इंफ्रास्ट्रॉथर प्रोजेक्ट्स डेवल्पक यह यहा थे जो प्राइवेट डेवल्पर्स थे उनसे इप्स्ट्रॉशन होता था दूसरी बात यह है कि जो भी इंफ्रास्ट्रक्टरी Letter। मोँचशन चाहिए 40 उे स्चिवियूलूटी धूर कम चाहिए कि जो इंफ्रास्ट्रक्ट्टर प्रजेट रेक्सें अब वह हमेंereye का तेट्सिट्टय अट कर दिया गया है इन रिजन्स से इन कारणों से जो से केटिशन ओवराल इंप्रूव हुआ है उससे आपस्पा को दिरे दिरे हटाया जा रहा है और हम देखते हैं कि जो आपस्पा है इसको इंपोज ही क्यों किया गया था तो नौर्थ इस्ट में जो इंसरजेंसी का लेबल था वो इस तरह का सब्सक्राइब करने के लिए तो पहला चलेंज यह था कि इंसरजेंसी और सिविलियर अडिमस्टेशन का इन अबिल्टी टू कंट्रोल दो सिच्वेशन अब देखिए इंसरजेंसी पैदा कब से हुगा सबसे पहले जो इंसरजेंसी शुरू हुए थी वो नागालेंड में नागालेंड में 1940 में सजेसी शुरू हुए थी एक लंबा समय चला काफी सारे वालेंस हुआ यहां इस स्टेट में और 1997 में आके यहां पर सिस्फायर एग्रेमेंट साइन किया गया जो इंसरजेंस थे और गवर्मेंट ऑफ एंडिया के बीच में सिस्फायर एग्रेमेंट स साइन किया गया कि जो भी और नेगोशेशन होने हैं जो इस इस प्रेमेंट साइन किया है वह थे नागालेंड सुचलिस्ट काउशिल ओफ नागालीम ठीक है इसाक मोईवा फिथा नागा नेशनल पॉलिटिकल गुरूप यह कुछ जो अलगए पॉलिटिकल एक टीव तो कहने के मतलब यह है कि अब नागा लेंड में भी जो सिक्यर्टी सिस्टूइशन से दिरे दिरे इंप्रूव होना शुरू हुए पिछले लगवला बग 20 सालों में उसी ज़री के से आप देखें कि नागा लेंड के बाद जो इंसर्जेंसी शुरूई थी वह शुरूई थ तो मिज़ों एक आइडियल एक एक कैसे जनी बेंचमार्ट है कोई भी पीछ नेगोशेशन करना है पीस टॉक्स इनिशेट करना है तो मिज़ों एक उपॉर्टन बेंचमार है क्योंकि यह इस एकॉर्ड के बाद जो भी हुआ की सर्जेंस थे वह पॉलिटिक्स में इस ति में आगया तो मिज़रों के बाद जो इसरजेंसी शुरू होई थी वह थे मनेपूर में मनेपूर में 1970 से सुरू होई थी इसरजेंसी 2012 में 2012 में काफी गिर्वान से था हुआ के लोगों का संग्यान लिया और कुछ इसके बाद मनेपूर के बाद आसाम में शुरू हुआ था अब दिखें कि असाम में सुरू हुआ था 1980 में 1980 में तो जो उल्फा ग्रुप थे बोडो थे इन्होंने सुरू किया था में इनका इशू किया था कि जो भी बंगलादेश से माइगरेट्स आ रहे थे उनको लेकिए इनका इशू था और नहोंने इसरजेंसे सुरू की थी त पर हो झेकर इंटे मिल यह थाहर आ यहीं सदेट से अइसको आटा लेकिए क्योंको फिर्बी को टिक्समें एडिकशेंट्स कीया रहा है और इसके वज है से और सब्सक्राइब और सब्सक्राइब हो रही है और और सब्सक्राइब हो रही है इकनामिक डिवलोपेंट वहाँ पर काफी तेजी से हो रहा है तो आप देखेंगे कि इसलिए कि जो फोर्सेज थे पैरा मिल्ट्री और फिंट्री के आगर कोई अक्तिविटी अगर आम से लिया है जंप पर फाइर कर सकते हैं इसकी पर पर करने के इतने उनके पास अथोर्ठी ती उससी को पस् होती है तो कि अगर कहीं करने के अथर्टी विधाट случаal लितार हाल चेख बैलनसलज्य निहीं कि घड़ाएं कि प्रम का की ऊट जाорыan कि अगर आप फायर ओपन कर रहें तो आको प्रायर वर्णिंग देना पड़ेगी किक है अगर आप किसी को किसी को अरेस्ट कर रहे हैं विदिन 24 ओर जो लोकल पूलिस से उसको हैंड़ करना होगा फिर था कि जो ARM औरन्ट पोर्सेस उनको डिस्टिक्ट अडिस्टिक्ट अडिस्टिक्ट इनटेंशन के साथ एक कोपरेशन में अपने अक्टिविटी करने करनी पड़ेगी तो कुछ चेक बैलेंज जरूर था लगें फिर भी काफी वॉयलन्स के केसेस महां पर हो रहे थे कई बार एलिगेश पीस्फुल था ठीक है मुव्मेंट पीस्फुल था अब सेक्योर्टी फोसे डिप्लाइब कर से क्या हुआ कि वहाँ एलिनेशन वालोगों के बीच में जो एक पीस्फुल मुव्मेंट था नागालिम के लिए उस ग्रेटर नागालेंड के लिए तो उसको रस्पॉंड के बढ़ गया फिर जो इस तरह से करके सभी स्टेट्स में अलग अलग रिजन था ठीक है इस्टा जी उसे क्लिंज थे वहाँ पे अगर हम बात करें मनिपूर में 2012 में जो प्याइल फाइल हुआ था सुप्रीम कोर्ट में प्याइल में ये कहा गया था कि जो फीक इनकाउंटर हुए है वह हुए है फंदरासो अठाइस ये कब हुए है 1979 और 2012 के बीच में फिक इनकाउंटर सुप्रीम कोट ने क्या किया है कि 6 सेंपल केसे से इसमें से उठाय और इसको इन्वेस्टियेट करवाया और 6-6 केसे मिले कि ये फिक इनकाउंटर थे तो कही न कहीं कहीं न कही स्टेट के तरफ से भी जाती थी और इसके वज़े से लोगों में स्टेट से एलनेशन हो रहा था ठीक है इस सरजेंट्स के लोगों के लोगों के अंदर सिंपैथी थी तो यहां पर क्या हुआ कि कई सारे अटेंट्स किये गए कि जो आफस्पा इसको डालूट किया जाए इसको रिपील किया जाए उसको हटाया जाए सिविल सोसाइटी ने काफ भी इसका पोस्ट किया अगर आप नाम सुना होगा आयराम शर्मिला का इन्होंने यह मनिपूर की महिला है और इन्होंने 2000 से लेकि अपना फास्ट सुरू की आफस्पा को हटाने के लिए और यह अग कजै और एक शिंबल है इसब स्थय ऐडंड ऩे संबल ओफ और दोफ आप इसमबलee नोर्थेस इस कम्टी के रह्कमिटेशन को सेकेंड और किया बाद में जो मिन्री अन। सब्सक्राइब करें लेकिन उसको अमेंड करके उसके जो हार्ष प्रोविजन से उनको डालूट किया सकता है तो कहने का मतलब यह है कि डेस्पाइट ऑल चैलेंजिस जहां कभी ऐसा लग रहा था कि इंडिया का इंडिया का हिसा बनके रहने ही पाएगा लॉंटरम में लेकिन कि जिस तरह से गौवश्मेंट ने अपने अपने आउन्फॉर्सिजज को या फीर इंडेस अजरीस को जिसतर तरह से निगुशेट किया है जिस तरह से श्चेट गौवश्मेंट के प्लतेश्याइप दिखाया है और सेंडियों ओटनल्स परोपया है और सLDों यहां कुए सेटलमेंट करके ही मामले को ठीक करा ज़रूरी है आम्स का इस्तमाल जाज इन तक नहीं हो सकता ठीक है थांकि भरी मेंच फॉर पेशन्स